इस वक्त इसराइल के लिए सबसे बड़ी चनौती बन चुका है यमन के हूथी विद्रोहियों ने वो मिसाइल दिखाई है जो उसने इसराइल पर दागी थी और नेतन्याहू का हर डिफेंस सिस्टम उसे रोकने में नाकाम रहा इसराइल के स्नैडर को लेकर तीन बड़ी बा मिसाइल है जिसने इसराइल को बुरी तरह डरा दिया है यहां गिरेगी सब तबाह हो जाएगा हूती ने इसकी कैरण्टी दे दिया है के आफ छी है कि गम्भीरता से लेना होगा। क्योंकि यही है इरान का ट्रिपल हेच यह हूती की बलिस्टिक मिसाइल फिलिस्तीन 2 रेंज 2000 किलोमीटर से ज्यादा फिलिस्तीन 2 को इरान की खैबर शिकन मिसाइल का ही एक वेरियंट या नकल माना जा रहा है हूती की मिसाइल और उसकी लाँचिंग के आफ्टर इफेक्ट्स के बाद यमन की जमीन पर ये मलबा देखिये जिसने अमेरिका की हिम्मत को जला कर राक कर डाला है अगर ये वीडियो बाइडन देख रहे होंगे तो बहुत मायूस होंगे इसमें कोई शक नहीं इन दो तस्वीरों से पूरे पश्चिमेशिया में बहुत ज्यादा खलबली मची हुई है इसराइल के साथ साथ अमेरिका को 440 वोल्ट का जटका लगा है एक तरफ इसराइल पर हमला करने वाले हूती मिलिशिया की मिसाइल है तो दूसरी तरफ अमेरिका के उस ड्रोन का मल रहे हैं इन दो तस्वीरों ने यमन के अंदर एक नया जोज बर दिया है इसराइल और अमेरिका का नया फायर ब्रैंट दुश्मन तयार कर दिया है यमन की सड़कों से लेकर बड़े चौराहों तक अमेरिका और इसराइल के खिलाफ गुस्सा देखिए कलेशिनिकोफ लहर जाता ये मजमाही हूती कहा जाता है जो गज़ा और फिलिस्तीन के लिए इसराइल और अमेरिका को लगातार चैलेंज कर रहा है कभी लाल सागर में अमेरिका और इसराइल से जड़े जहाजों को टार्गेट करके ये धमाके वाके डराते हैं यमन का आस्मान उनके लिए सुरक्षित नहीं तो कभी इसराइल की तरफ ना सिर्फ मिसाइल फायर करके बलकि इसराइल के ये डिफेंस को नाकाम साबित करते हुए हूती लगातार चुनौती दे रहे हैं सबसे पहले उस मिसाइल की बाद जिसने ना सिर्फ इसराइल के के हिएS शहरों में खौप भर दिया है बलकि अमेरिका को भी परिशान कर दिया है फिलिस्तीन के जंडे वाले रंग से तैयार इस मिसाइल का नाम है फिलिस्तीन 2 और ये एक हाइपर सॉनिक मिसाइल है उती मिलीशिया इस मिसायल को आस्मान की तरफ तान देता है टारगेट इसराइल है इस वक्त यमन का सबसे बड़ा दुश्मन फिर शुरू होता है काउंट डाउन 5,4,3,2,1 और मिसायल लॉंच हो जाती है यह मिसायल बढ़ जाती है इसराइल की तरफ दूसरे कैमरे से देखिए ये वीडियो एक ड्रोन से बनाये गया है आसमान को चीरते हुए नेतन याहू को बहुत बड़ा शौक देने निकल जाती है ये मिसाइल इसराइल में जहां मिसाइल गिरती है उसकी तस्वीरें डराने वाली है इसराइल से आए वीडियो देखिए इन तस्वीरों में इसराइल का खौफ है इसराइल डरा हुआ है इस सायरन की और आवाज नहीं लग रही कि इसराइल में जैसे कोई चिला रहा है बचाओ बचाओ क्योंकि इसराइल पर हुआ है एक ऐसा हमला जिसने इसराइल की तमाम सुरक्षा की गारंटी को फेल साबित कर दिया है हूती मिलीशिया का दावा है कि मिसाइल उसी ने तैयार की है और इरान भी यही दावा कर रहा है कि उसे भी इस मिसाइल के बारे में 15 सितंबर को पता चला है जब यमन से ये मिसाइल इसराइल की तरफ दागी गई यमन के हूती विदरोईयों का दावा है कि मिसाइल ने 2040 किलोमीटर का सफर 11 मिनट 30 सेकंड में पूरा किया ये एक हाइपर सॉनिक बेलिस्टिक मिसाइल थी यानि इसकी रफतार थी एक सेकंड में 3 किलोमीटर यमन से लॉन्च होने के बाद ये ऐसी ट्रजिक्टरी में इसराइल की तरफ बढ़ी तो लाल सागर के उपर से जाकर अपने टार्गिट तक पहुंची इस दोरान लाल सागर में अमेरिकी जंगी जहाज के अंटी मिसाइल सिस्टम इसे नहीं रोक पाए साओी अरब और मिसर भी देखते रहे गए और आखर में जॉर्डन के लावा इसराइल बीस मिसाइल को रोकने में नाकाम सावित हुआ मीशे जखुक ले तिसकोरिक बादियन जे मुजमन लवकर बनमाल खुदेदा कौल मीशे तोकिफ होतानू लो यहामोक मिनाखथ जगोएनू अगामस क्वार लूमेट जोट लफूलतेनू अनेखुशा शे तवी लाश्मदतो वुल शेखु कौल खटुफेनू फिलाल अमेरिका के इस ड्रोन पर बहुत बड़ी आफ़ता चुकी है अमेरिका ने जिस ड्रोन से अफगानिस्तान में सैक्लो टार्गेट खत्म कर दिये जिस ड्रोन से अलजवाहिरी को मारा वही ड्रोन अब यमन में मारा जा रहा है इस वीडियो ने अमेरिका के होश उडा दिये है इस तस्वीर में आफसाब देख सकते हैं कि हूती अमेरिका के सबसे खतरनाक MQ-9 ड्रोन के मलबे पर खड़े हैं हूती लडाकों का दावा है कि उन्होंने अक्तूबर 7 के बाद से अब तर अमेरिका के 10 MQ-9 ड्रोन गिरा दिये हैं एक हफ़ते के अंदर ये तीसरा ड्रोन है जिसे हूती ने मार गिराया जबकि 2015 के बाद से ये पंदरवा ऐसा ड्रोन है जिसका हूती ने शिकार किया है हालकि बाइडन की टीम कह रही है कि उसने कोई ड्रोन नहीं खोया है लेकिन यामन के जामर इलाके में ये मल्बा कोई और कहानी समेटे हुए है गरीब 300 करोड लुपे का ड्रोन जो 50,000 फीट की उचाई पर उड़ता है उसे हूती की एर डिफेंस मिसाइल ने मार गिराया अमेरिका भी जानता है कि ये काम आसान नहीं है अमेरिका भी जानता है कि ये काम आसान नहीं है इसराइल पर हमास के हमले के 11 महीने पूरे हो चुके है घजा पर इसराइल के आपरेशन के भी 11 महीने पूरे हो गए है 11 महीनों की तबाही का दोर ऐसा चला है कि युद का एपी सेंटर अब घजा से निकल कर इसराइल और लिबनान बॉर्डर के साथ-साथ यहन और लाल सागर में पहुत चुका है आपर लाजी युद का है जोस्साम पर अपलस्टीनी मतलूम गज़ा में चल रही बंबारी के बाद यमन के हूती प्रोएक्टिव है उनको इरान का पूरा समर्तन भी है वो लाल सागर में इसराइल के जहाजों को निशाना बना रहे हैं अमेरिका और बिटेन के हमले उन्हें डराने में नाकाम रहे हैं उती ने इसराइल और उससे जुड़े जहाजों पर हमले तेज कर दिये हैं वो इसराइल के जहाजों या उसके लिए माल ले जा रहे कारगो शिप को लगातार टारगेट कर रहे हैं यहीं से एशिया की तरफ से यॉरप को रास्ता जाता है दुनिया की सबसे एहम शिपिंग लेन मिस्र की स्वेश किनाल से गुजरती है लाल सागर का रास्ता ब्लॉक होने से ये रूट 6,000 किलोमीटर लंबा हो गया है अब समुदरी जहाज अफरीका का चक्कर लगा कर यॉरप पहुँच रहे है इसराइल जाने वाले जहाजों का रास्ता 10,000 किलोमीटर तक लंबा हो गया है तीन से पांच दिन का सफर बढ़ चुका है यानी ज्यादा लागत, ज्यादा वक्त और कारोबार पूरी तरहां चौपण यही है यमन के हूती विद्रोहियों का टार्गेट इसमें कोई शक नहीं कि इसराइल और अमेरिका के सामने यमन नाम का नया खत्रा ना सिर्फ तैयार हो चुका है बलकि अब ऐसी आग उगल रहा है जिसका ठोज जवाब अभी तक दोनों के पास नहीं है यमन में हूती विद्रोहियों के खत्रों को देखते हुए अमेरिका और इसराइल दोनों का गुसा सात्वे आसमान पर है क्योंकि घज़ा को लेकर पहले आकरोश के बाद अब यमन सीधा इसराइल के खिलाफ युद्ध शुरू कर चुका है इससे पहले हुती विद्रोहियों ने इसराइल पर ड्रोन और क्रूज मिसाइल से कैई हमले किये लेकिन 15 सितंबर का हमला ज्यादा खतरनाक कहा जाएगा इसमें यमन की बिलिस्टिक मिसाइल ने इसराइल के एर डिफेंस को चीड डाला है और अब इसराइल महसूस कर रहा है कि उसकी सबसे बड़ी ताकत खत्म होती जा रही है इसराइल के एर और मिसाइल डिफेंस नेटवर्क नाकाम साबित हो रहे है